बमबम भोले के उद्योशों से खनियधाना नगर बना काशी, शिव बारात में भक्त बने भोले नात के बराती, महाशिवरात्री पर बाबा भोले नात की विदिविदान से पूजन आर्चना के साथ ही शहर के विभिनिस्थानों से होते हुए बोले बाबा की बरात धूमधा शनिवार को पोठियाय शिव मंदिर से निकाली गई शिव बरात में सैक्डू की संख्या में शिव भक्तों ने हर हर महादेव हर हर संभू बोले बाबा की भजनों पर मृत्त करते हुए खनियाधाना को शिव में बनाया महाशिवरात्री पर्व पर निकाली बरात में हर भक्त बाराती बनने को उत्सुख दिखे पोठियाय के साथ ही खनियाधाना के महाराना प्रताब चोरह से बस इस्टेंड से होते हुए सीता पाठा मंदिर पर बाबा भोलेनात का ठीका हुआ पोठियाय शिव मंदिर से पिछले कई वर्षों से बारात निकालने का आयोजन किया जाता रहा है बारात में भूत प्रेत राक्षसु के वेश भूशा में भक्तों ने बैल गाडियों और घोडों से शिव बारात में हिस्स्ता लिया एवं सांस्कृति कारिक्रमों का भी आ पूरा वातावरन भोलेनात के जैकारों से गुझ उठा शिव बारात में बाल रूप में छोटे-छोटे बच्चों ने रादा कृष्ण भगवान शिव और माता पार्वती का रूप धारड कर भक्तों को मनमुग्ध कर दिया बारात में नगर के लोगों ने पुष्पवर पुष्पवर्षा के साथ भक्तों ने महाशिवरात्री का पर्व धूमधाम से मनाया बगवान शिव की बारात बस स्टेंड से गुझरी तो पूरे सब स्टेंड का नजारा भक्तों को अपनी ओर आकर्शित करता रहा खनियाधाना से शिवकान सोनी की रिपोर्ट बैल नादिया घोड़े आती सभी जो है बरात में लेके शिव जी यह बरात यहां से चलती है तो खनियाधाना होते हुगे वाया बस टेंड और यह सीथा पाटा सिविस्तान इम्मत पर जो ग्राम बंज्यात पोट ही पड़ता है वहां बरसों से यह कारिकरम चला रहा है और इस पर सब लोगों ने बहुत बर्चण के हैसा लिया और आगे भी उम्मीद रहेगी कि इससे भी बर्चण के आगे यह कारिकरम होगा आज हमारे खनिया धाना में जो गोले नाथ की बरात निकाली गई है शिवरत्री के पावन पर पर आज कहनीः धाना में ऐसा लग रहा था जैसे की यह खनिया धाना नहीं उज्जेन जैसी कोई महाकाल की नगरी हो जाँपर पूरा खनियाधाना भगवान सिप की भोले की बक्ती में ऐसे रम गया था जैसे की ये समझ लीजिये कि खुद ही आज की जमाने में भगवान सिफ की बडात निकल रही हो इस तरह से खनियाधाना में सिफ जी के इतनी सुन्दर जाकी निकाली गई तेपि बरात निकाली गई, बिभीनN strict बेलगारियों पर भूत नाच रहे थे और साथी साथ एक बहुत अच्छी बात हुई, कल खनिया धहना में, बरात के साथ में, ग्यारा जोडों की शादी जो हुई है, भोले नाथ की शादी च्छादी के साथ में, ये बहुत अच्छी बात देखने को मली खनी अनामे